एनटीए ने इस नए सिलेबस के अपडेट में पूरा की पूरा सिलेबस देने के बाद नीचे 18 ऐसे टॉपिक मेंशन किए जो इस पहले कभी एनटीए ने नहीं किए थे। कुछ लोगों ने बेटा सिलेबस में सारे टॉपिक्स पढ़ने के बाद आखिरी के उन 18 टॉपिक्स को ध्यान से देखा ही नहीं। तो मैं आज आपका ध्यान उसी 18 टॉपिक्स की तरफ दिखाने जा रहा हूं जिससे बच्चे बहुत ज्यादा फड़फड़ा करके कंफ्यूज होते हैं। जैसे ये कुछ पापी लोग यहां पर देखेंगे तो एलईडी डिलीटेड सिलेबस है, आपने यहां पर एलईडी क्यों पढ़ाया, यहां पर सर स्क्रू गेज तो डिलीटेड है ना, स्क्रू गेज डिलीटेड है, ओके सर रिजोनेंस ट्यूब नहीं आएगा क्यों पढ़ाया। तो बेटा रिजोनेंस ट्यूब क्यों पढ़ाया, इस तरह के कंफ्यूजन इन लोगों को हो गए हैं। ये सिलेबस में सही बात है कि कहीं भी लिखा हुआ नहीं है। आप यूनिट एंड मेजरमेंट में जाएंगे तो स्क्रू गेज लिखा हुआ नहीं है। आप अगर जाकर के देखेंगे बेटा तो एलईडी कहीं भी लिखा हुआ नहीं है सेमीकंडक्टर्स में, और आप अगर जाकर के देखेंगे तो रिजोनेंस ट्यूब भी वेव में लिखा हुआ नहीं है। लेकिन भैया नया जो सिलेबस आया है उस सिलेबस में सारी चीजें अपडेटेड है। इस चीज के ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है। कुछ लोग फड़फड़ा गए हैं, इधर उधर से सिलेबस पढ़ रहे हैं, तो बेटा ना पढ़े, ये वाली एक वीडियो है, आप जाकर के देखिए, बहुत सटीक इंफॉर्मेशन है। इसमें मैंने नीट के ब्रोशर्स जो हैं, पिछले साल का ब्रोशर मतलब लास्ट ईयर का ब्रोशर और रीसेंट ब्रोशर को कंपेयर करके मैंने यहां पर बताया है सिलेबस क्या है। सबसे सटीक सिलेबस ब्रोशर के अंदर लिखा हुआ आता है, वही कंपेयर करके मैंने बताया है, इधर उधर हवा में बातें नहीं करी। तो सटीक इंफॉर्मेशन के लिए ये वीडियो रखें और इसका पीडीएफ डाउनलोड करके अपने पास रखें ताकि आप कभी भी कंफ्यूज ना हो। अब मैं आपको बताता हूं बेटा कि ओल्ड सिलेबस में नीट ने कभी भी कुछ इस तरह से मेंशन नहीं किया, लेकिन जब न्यू सिलेबस एनटीए ने इस बार का रीसेंट ब्रोशर निकाला तो उसमें एनटीए ने 18 टॉपिक्स की लिस्ट एक जा, जारी करी जिसे हमने एक्सपेरिमेंटल स्किल करके बोला, टॉपिक नंबर 20 यूनिट नंबर 20 करके बताया और 18 टॉपिक्स की एक लिस्ट जारी करी, पूरा 1 से लेकर 18 तक पूरे 18 टॉपिक की लिस्ट जारी करी। पहले इसके पहले कभी कुछ नहीं बताया था, इस तरह से कभी मेंशन नहीं किया था, ऐसा नहीं कि इसमें कुछ ऐड करा कुछ सब्ट्रैक्ट करा, ये पूरा की पूरा एक नया यूनिट बना करके एनटीए ने यहां पर हम लोगों को दिया इस साल के सिलेबस में। अब जब दिया तो हमने देखा कि भैया इसमें कौन कौन से स्किल हैं, कौन कौन से टॉपिक हैं। बहुत सारे लोग इन टॉपिक्स को हल्के में लेते हैं, कुछ लोगों को लगे एक्सपेरिमेंटल हैं, नहीं बेटा, एक्सपेरिमेंटल स्किल के अगल बगल से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। इनमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट छुपी हुई चीजें हैं जो इस बार आप छोड़ने की गलती नहीं कर कर सकते, समझने की गलती बेटा इन, इन चीजों को समझना आपके लिए बहुत जरूरी, इनको बिल्कुल बिना काम का सम, ना समझें। क्लियर है? उन्हीं चीजों के बारे में हम बात करते हैं। देखो सबसे पहले वर्नियर कैलिपर स्क्रू गेज यहां पर है, यहां पर आ गया ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान से देखना बेटा। Simple pendulum dissipation of energy, plotting the graph. Simple pendulum dissipate energy कर रहा है, मतलब डैम्प्ड ऑसिलेशन वाली बात यहां पर चल रही है। डैम्प्ड ऑसिलेशन सिलेबस में से डिलीटेड है, लेकिन यहां पर डैम्प्ड ऑसिलेशन का एक क्वेश्चन बेटा इस एक्सपेरिमेंट को ऐड करके डैम्प्ड ऑसिलेशन को ऐड कर दिया है। यहां पर देखें मीटर, मीटर ब्रिज जो मीटर स्केल है, measure concept of principal moments, तो बेटा ये किस चीज के ऊपर है, टॉर्क वाला कॉन्सेप्ट है। इसमें एक तरफ इस तरफ से वजन लटका देते, दूसरी तरफ कौन सा लेंथ कितना मास, इस तरह का क्वेश्चन आता है। इसके बाद आप देखेंगे Young's modulus, surface tension, coefficient of viscosity generally हम कवर करते हैं। इसके बाद speed of sound in room temperature reasoning using resonance tube. वो पापी बोल रहा था ना रिजोनेंस ट्यूब एडेड नहीं है, देखो रिजोनेंस ट्यूब यहां पर एडेड है। अब आप यहां पर देखोगे स्पेसिफिक हीट भैया सॉलिड की, लिक्विड की स्पेसिफिक हीट ऑफ मिक्सचर, तो specific heat of method of mixture.
तो मेथड ऑफ मिक्सचर, वहां पर मिक्सचर का कुछ एडेड नहीं है। आप जब भी देखोगे मेथड ऑफ मिक्सचर से रिलेटेड कुछ एडेड नहीं है, वहां पर हम मिक्सचर की ज्यादातर बात नहीं करते, लोग सोचते हैं डिलीटेड है। यहां पर आप देखोगे तो बेटा यहां पर डिलीटेड नहीं है, आप यहां पर बाकायदा इस चीज को देख सकते हैं। फिर देखेंगे रेजिस्टिविटी को कैलकुलेट करना मीटर ब्रिज में, रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करना ओम्स लॉ से, रेजिस्टेंस के बहुत सारे resistance, half wave, half deflection method. बेटा ये जब आप रेजिस्टेंस वाला चैप्टर पढ़ेंगे हाफ डिफ्लेक्शन मेथड पढ़ना जरूरी, क्योंकि ये सिलेबस में है, क्योंकि इन टॉपिक्स में यहां पर हाफ डिफ्लेक्शन मेथड का यूज दिया हुआ है, तो इस पे क्वेश्चन भी आ सकता है। वो तो बोलेंगे एक्सपेरिमेंट में हमने बोला था पढ़ो, तो आपको हाफ डिफ्लेक्शन मेथड आना चाहिए। क्लियर है गाइस? फोकल लेंथ के बाद convex mirror, convex lens, concave lens, convex lens using parallax method. Parallax method भी आपको बेटा ऑप्टिक्स के अंदर आना चाहिए। कुछ लोगों को पता होना चाहिए व्हाट इज पैरालेक्स मेथड। शायद आपने एक्सपेरिमेंट पहले कर रखा हो, शायद आपने एक्सपेरिमेंट नहीं करा हो, पर पैरालेक्स मेथड आपको पता होना चाहिए, क्योंकि पैरालेक्स मेथड अगर आपके, अगर आपके बेटा नीट के पेपर में आ गई तो आप फड़फड़ा जाएंगे, और अगर आपने कभी सुन नहीं रखा तो इसका आंसर आप नहीं करेंगे बेटा। कम से कम दो क्वेश्चन भी अगर इससे आ गए तो आपका आठ मार्क का नुकसान है, आप किसी भी कॉम्पिटिटर से आठ नंबर पीछे हो जाएंगे, जो रिस्क नहीं ले सकते। अगर आपका टारगेट एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी है, आप अभी शुरू कर रहे हैं, तो ये सारी चीजों को मिस नहीं करना है, सही गाइडेंस में पढ़ना है। ठीक है बेटा। इसके बाद देखिए the plot of angle of deviation, और यहां पर एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ इंसिडेंस। ठीक है, तो एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ इंसिडेंस के बीच का जो प्लॉट है ये आपके सिलेबस में नहीं दिया, एनसीईआरटी में नहीं दिया, पहले दिया था उड़ा दिया, लेकिन बेटा अब आपके सिलेबस में यहां तो है, क्योंकि एक्सपेरिमेंटल स्किल वाले चार्ट में यहां दे रखा है। तो इनको हल्के में ना लें, इन टॉपिक्स को पूरा पूरा पढ़ें और ऐसी जगह पढ़ें जो टीचर आपको ये सारी बातें पूरी पूरी बता रहा हो। ओके एवरीवन, यहां पर देखें refractive index of glass slab, travelling microscope. अब आपने शायद ट्रेवलिंग माइक्रोस्कोप के बारे में कभी सुना ही ना हो, पर यह वाली चीज भी आपको पढ़ के जाना पड़ेगा, क्योंकि बेटा नीट में तो आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहां सिलेबस में दे रखा है। अब यहां पर देखो पीएन जंक्शन डायोड का कैरेक्टरिस्टिक, जेनर डायोड का कैरेक्टरिस्टिक, सारी चीजें यहां पर रिवर्स ब्रेकडाउन वोल्टेज, ये सारी चीजें पढ़ाते हैं नॉर्मल, लेकिन यहां पर identification of diode, LED, resistor and capacitor from a mixed collection of such items. तो बेटा यहां पर भी एलईडी आ गया। वहां एक पापी बोल रहा था ना एलईडी सिलेबस में नहीं है, अरे भैया एलईडी वहां के सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये अठारह पॉइंट में दे रखा है। ये जो टॉपिक है these are very important, you don't have to miss it. कोई भी प्राणी इन चीजों को हल्के में ना ले बेटा। अगर आप चाहते हैं कि आपको मेरी गाइडेंस मिले, अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह से मैं आपके हर एक चीज पर नजर रख, रख, रख सकूं, अगर आप एक सौ अस्सी मार्क टारगेट कर रहे हैं फिजिक्स में, अगर आप एक सौ सत्तर भी टारगेट कर रहे हैं तो पढ़ाई एक सौ अस्सी के लिए करनी होगी, अगर आप एक सौ साठ भी टारगेट कर रहे हैं तो पढ़ाई एक सौ अस्सी के लिए करनी होगी, एक सौ अस्सी मार्क्स की पढ़ाई करनी होगी, मतलब ये कुछ भी छोड़ के नहीं जाना पड़ेगा। इसके लिए आपको चाहिए होगी बेटा सही मेंटरशिप। आपको मेरी मेंटरशिप मिल सकती है। आप जैसे देखो ये वाले वीडियो में मैंने सब कुछ बताया, ठीक है, मैं पूरे सिलेबस में इस साल सब कुछ फिर से पढ़ाऊंगा, लेकिन आपको अगर मेरी मेंटरशिप चाहिए तो आपको, आपको आना पड़ेगा मेरी मेंटरशिप में। कैसे आना पड़ेगा वो मैं बता देता हूं आपको। सिर्फ A N U P, ये चार लेटर याद रखने, एक वर्ड बनता है एएनयूपी अनूप, ये आपको याद रखना है और आपको सिर्फ ये यूज करके मेरी मेंटरशिप में आ जाना है। मेरी मेंटरशिप में आने के लिए आपको मिलेगा क्या, आप समझिए, इस मेंटरशिप में आने से आपको मिलेगा क्या? आपको बेटा मैं आपके इसी तरह से फिजिक्स की प्रैक्टिस क्वेश्चन पे ध्यान दूंगा, आपका फिजिक्स का क्वेश्चन जो है वो इंप्रूव करवाने पे ध्यान दूंगा, आपका फिजिक्स के क्वेश्चन सॉल्विंग इंप्रूव करवाने पे ध्यान दूंगा। आपकी कोई भी चीज मिस तो नहीं हो रही वो मुझे पता है, मेरे पास टिक मार्क्स रखे हुए हैं, मैं उससे चेक करूंगा कि आप सारी चीज से प्रिपेयर हैं या नहीं है। मेरी टीम बेटा आपके बायो केमिस्ट्री हर चीज का डाउट भी सॉल्व करेगी, फिजिक्स का डाउट भी सॉल्व करेगी, फिजिक्स के डाउट तो ऑब्वियसली सॉल्व होंगे ही। इसके अलावा बेटा 24/7 आपके पास डाउट सॉल्विंग होने वाली है। आप एक पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होंगे जहां पर सभी तरह के डाउट आप पूछ सकते हैं और सभी तरह से आपको मेंटरशिप गाइडेंस हर समय पर हर पल मिलती रहेगी। ओके एवरीवन, और यह सब मिलेगा कब? जब आप हमारा ये वाला कोर्स ANUP कोड यूज करके बाय करेंगे। You have to buy this course for the for the for using the code ANUP। अब इस कोड में मिलेगा क्या वो भी बता देता हूं। हमारी टीम टाइटन, हम तीनों आप लोगों को पूरा सिलेबस कंप्लीट कराएंगे, पूरी बाकायदा क्लासेस होंगी, टेस्ट होंगे, सब कुछ। और ये एक साल का है, एक दिन का नहीं है। तो ये पंद्रह रुपए पर डे में आपको मिलेगा। सेम प्राइस में आप लोगों को मिल रहा है बेटा इलेवंथ भी। अगर आप इलेवंथ में हैं तो यू कैन आल्सो एनरोल। अगर आपको चाहिए तो यहां पर क्या क्या फैसिलिटीज मिल रही वो भी मैं बताता हूं। देखो बेटा, मल्टीपल बैचेस, सिर्फ हम नहीं, मल्टीपल बैचेस बेटा, एक हमारा बैच तो है ही। आपको लगा कल से कि चीकू भैया के अलावा और कोई देख के आते हैं कि इनसे अच्छा कोई पढ़ा रहा है क्या, मिलेगा तो नहीं, पर तुम देख के आ सकते हो कि भैया जाके तुम देख के आए कि भैया और कोई अच्छा पढ़ा रहा है क्या, <laughs> मजाक कर रहा हूं मैं ना, पर आप देख के जा सकते हो कि मल्टीपल जो बैचेस हैं, मल्टीपल बैचेस में यू कैन एनरोल। यहां पर क्रैश कोर्स का एक्सेस, आखिरी में दस हजार का क्रैश कोर्स आएगा वो भी फ्री, पांच हजार की टेस्ट सीरीज आएगी वो भी फ्री, सब कुछ इसी में मिल जाएगा बेटा। रिकॉर्डेड लेक्चर एक लाख तीस हजार घंटे के रिकॉर्डेड लेक्चर, आपको यूट्यूब पे जो भी टीचर लगता है ना, सबके रिकॉर्डेड लेक्चर अवेलेबल है। जो टीचर आपको यूट्यूब पे दिख रहा है कि भैया इसका भी देख लेते हैं, इसका भी देख लेते हैं, सबके रिकॉर्डेड लेक्चर अवेलेबल आपके पास मिल जाएंगे एक लाख तीस घंटे में। इसके बाद थर्टी फाइव थाउजेंड क्वेश्चंस की रिपोजिटरी मिल रही है। एएनयूपी कोड यूज करने का फायदा देख रहे हो तुम, मेंटरशिप तो मिल ही रही, ये सब भी मिल रहा है। Access to all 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 test series, जितने भी टेस्ट हो रखे हैं आज तक हजारों टेस्ट हो रखे हैं, कोई सा भी टेस्ट दे सकते हो। In class doubt solving, class में डाउट सॉल्व होगा, क्लास के बाहर सॉल्व होगा। इसके बाद कॉम्प्रहेंसिव डिजिटल नोट मिलेंगे, डिजिटल नोट मिल जाएंगे। दस साल के पीवाईक्यू के वीडियो सॉल्यूशन, कोई भी पीवाईक्यू क्लिक करो दस साल का वीडियो सॉल्यूशन अवेलेबल। इसके बाद बेटा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। कोटा के टीचर, लोगों को लगा मैं कोटा नहीं गया, बर्बाद हो गया, कि मेरा दोस्त कोटा गया, कोटा के टीचर का लाइव वीडियो सॉल्यूशन, जहां आपको लगेगा कि यार कोटा के टीचर देखना है क्या पढ़ा रहे हैं, क्या ही अलग पढ़ा देना चीकू भैया से, क्या ही गाइडेंस दे रहे हैं, सब कुछ तुम लाइव वीडियोस में जाकर के देख सकते हो, वो भी तुम्हारे पास इसी प्राइस रेंज में अवेलेबल है बेटा, सिर्फ पंद्रह रुपए पर डे। अगर आप इन सारे फीचर से डिवाइड करें तो एक एक फीचर एक रुपए का भी आप माने बेटा, तो एक रुपए पर डे में आपको एक फीचर पड़ रहा है। फोर्टीन ये वाले फीचर, एक हम पढ़ाने वाले फीचर, सॉर्टेड है। आपको पंद्रह रुपए पर डे में ये वाली एजुकेशन मिल रही है। This is the best education you can get. Plus आपको मिलेगी मेरी गाइडेंस अगर आप एएनयूपी कोड यूज करते हैं तो। आप एएनयूपी कोड यूज करिए, टेलीग्राम पर मुझे भेजिए screenshot and I will take you. आपकी जिम्मेदारी मेरी होगी, आपकी समस्या मेरी समस्या। क्लियर है? वीडियो अच्छा लगा हो तो बेटा सब्सक्राइब करिएगा। ऐसी इंफॉर्मेशन मैं आपको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन मैं आपको हमेशा ला करके देता रहूंगा। ओके, थैंक यू बच्चा, थैंक यू सो मच।